बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ Eid special neck design share करूँगी। सिंपल प्रिंटेड कुर्ती पे मैं ये neck design बनाऊंगी। इसके लिए सबसे पहले मैंने ये बुकरम की पट्टी ली है। बुकरम के ऊपर मैंने तिरछी लाइनें ड्रा करके जाल बनाया है। साथ में मैंने इसको कपड़े पे भी पेस्ट कर लिया है। इसके बाद मैंने फिरकी में सिलाई वाला सिंपल धागा डबल करके भर लिया है। फिरकी को मैंने बॉबिन में डाल के नीचे लगा लिया है। अब मैं इसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी करूँगी। आरी लाइनें जो मैंने ड्रा की हुई हैं उसके ऊपर मैं सिलाइयाँ लगा के इस डिज़ाइन को कंप्लीट करूँगी। ये देखें आप, मैंने ये डिज़ाइन एक तरफ का कंप्लीट कर लिया है। दूसरी साइड से भी मैंने सिलाइयाँ लगा के और ये जाल बना लिया है। इस डिज़ाइनिंग वाली पट्टी को मैं नेक की स्लिट पे लगाऊंगी। इस पट्टी के दोनों साइड से मैं दो दो पॉइंट का कपड़ा फोल्ड कर लूँगी। पट्टी के साथ में अस्तर का कपड़ा भी है, आप देख सकते हैं। तो बस वो भी कपड़ा मैं दो दो पॉइंट पे फोल्ड कर लूँगी और इस तरीके से मैं ये पट्टी बना लूँगी। ये कपड़ा मैंने फोल्ड कर लिया है दोनों साइड से। अब अस्तर वाली साइड और ये डिज़ाइनिंग वाली साइड को आपस में मैं ज्वाइंट कर लूँगी सिलाई लगा के इस तरीके से। तो पहले मैं इसको सेट करके रखूँगी और उसके बाद मैं इस पर सिलाई लगाऊँगी। एक्स्ट्रा कपड़ा मैं कट कर लूँगी, फिर दूसरी साइड से मैं सिलाई लगाऊंगी। ये सिलाइयाँ लग के भी कंप्लीट हो चुकी हैं और ये पट्टी मेरी neck design के लिए तैयार है। ऑर्गेन्जा फैब्रिक के मैंने दो पीस लिए हैं। पट्टी की जो चौड़ाई है वो डेढ़ इंच है और ऑर्गेन्जा फैब्रिक की चौड़ाई साढ़े सात इंच है इस तरीके से। तो अब मैंने ऑर्गेन्जा फैब्रिक को पहले से ही फोल्ड करके रखा हुआ है, डबल फोल्ड किया हुआ है ताकि इसके धागे नज़र ना आए। अगर मैं इस ऑर्गेन्जा फैब्रिक को सिंपल जोड़ लगा लेती पट्टी के साथ तो पीछे से ये नज़र आता और बहुत ही बुरा लगता, तो इसलिए मैंने ऑर्गेन्जा फैब्रिक को दोनों तरफ से डबल फोल्ड करके और पट्टी के साथ ज्वाइंट कर लिया है। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक मैं कट कर लूँगी। इसके बाद जी मुझे गले की कटिंग करनी है, तो मैं इस पीस को डबल फोल्ड करके इसका सेंटर बना के रखूँगी इस तरीके से। गले की विड्थ में चार इंच रख के निशान लगा लूँगी और गले की लेंथ भी मैं चार इंच रखूँगी। यहाँ पे गला मैं थोड़ा सा बड़ा रख रही हूँ, लेकिन अगर आप तीन इंच इसकी लेंथ रखेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। अब मैं इसकी गोलाई बना लेती हूँ और उसके बाद मैं गले की कटिंग कर लूँगी। गले की कटिंग के बाद शेप हमारे पास कुछ इस तरह से आया है। अब मैंने इसके लिए पट्टी भी बना ली है। ये आड़ी पट्टी है, जैसे पाइपिंग की हम निकालते हैं। इसको मैंने डबल फोल्ड कर लिया है और इसकी जो चौड़ाई है एक इंच दो पॉइंट है। अब मैं इसको गले पे लगा लेती हूँ इस तरीके से। एक्स्ट्रा पट्टी को कट कर लूँगी और मैं इस पर कट्स लगा लूँगी। कट्स लगाने के बाद मैं इसकी मगज़ी की सिलाई लगा लूँगी इस तरीके से।
पट्टी को मैंने बैक साइड से पलट के और अच्छे से प्रेस करके इसकी तुरपाई कर ली है। आप अगर इस पर तुरपाई करेंगे तो ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। अब मैंने ये कुर्ती ली है, अब इसका गला मैं बनाऊंगी तो इसके लिए मैं साढ़े छः इंच पे मार्क कर लूँगी लेंथ में इस तरीके से। और इसके बाद कुछ इस तरीके से मैं इस पे शेप दूंगी। ये गोलाई का शेप है, नीचे वी शेप है और ऊपर ये गोलाई तक जा रहा है शेप, तो इसकी मैं कटिंग कर लेती हूँ। अब ये जो पीस निकला है इसको मैं संभाल के रखूँगी, इसको आपने फेंकना नहीं है। इसके बाद मैं इसका शेप बुकरम पे ड्रा करूँगी। इसके बाद हमें सिलाई का मार्जिन देते हुए दो पॉइंट नीचे ड्रा करना है इस तरीके से, और फिर इसके बाद नीचे पौने इंच पे मार्क करना है। अब दो पॉइंट नीचे वाली लाइन पे मैं कट कर लूँगी और फिर पौने इंच पे मैं कट कर लूँगी। अब इस पट्टी को मैंने कपड़े पे पेस्ट कर लिया है। अब मैं बुकरम की इस पट्टी को कुर्ती के साथ इस तरह से अटैच करूँगी इसके शेप के अकॉर्डिंग। इसके बाद मैं इस पे कट्स लगा लूँगी। बीच वाला कट्स मैं डीप लगाऊंगी, बस ये ध्यान रहे कि सिलाई कट ना होने पाए। बुकरम की पट्टी को बैक साइड पे पलट के अच्छे से प्रेस कर लिया है। अब कुर्ती मुझे neck design के साथ अटैच करनी है इस तरीके से। तो इसकी सिलट जो मैं रखूँगी साढ़े तीन इंच रखूँगी। जो कपड़ा मैंने कटिंग में निकाला था उसको भी सेट करके ऊपर रखूँगी। इसके बाद आर्म होल की कटिंग का जो निशान है वो ऑर्गेन्जा फैब्रिक पे इस तरीके से मार्क करना है। शोल्डर का भी मैं मार्क कर लूँगी निशान, और फिर इस कपड़े को हटा के जो निशान मैंने अभी मार्क किए हैं उस पर मैं कटिंग कर लूँगी। दूसरी साइड से भी मैं आर्म होल की कटिंग कर लूँगी। इसके बाद मैं कुर्ती का जो फ्रंट है जहाँ पे मुझे अटैच करना है तो मैं इस तरीके से मार्क कर लूँगी। अब ये मेरे पास लेस है, लेस को मैं निशान से एक पॉइंट नीचे करके लगाऊंगी। अब जहाँ पे मेरा कोना बनेगा वहाँ पे मैं लेस को कट करूँगी और फिर इस तरीके से मैं दूसरी साइड से निशान से एक पॉइंट नीचे की तरफ लेस लगाना स्टार्ट करूँगी और लेस को गोलाई के शेप में लगाते हुए मैं यहाँ पे ख़त्म करूँगी और एक्स्ट्रा लेस को कट कर लूँगी। अब इसके बाद मैं कुर्ती का फ्रंट इसके साथ अटैच करूँगी। तो बस इस पर सिंपली मगज़ी की सिलाई लगानी है लेस के ऊपर रख के। ये मैंने गुम लेस लगाई है। फाइनली हमारा ये neck design बनके तैयार है। आप देख सकते हैं कि थोड़ी सी मेहनत से ये neck design कितना खूबसूरत बना है। अब बैक साइड से जो एक्स्ट्रा ऑर्गेन्जा फैब्रिक है उसको मैं कट कर लूँगी। इस neck design को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसका एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं इंशाल्लाह किसी नई वीडियो में किसी नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।